क्या हाल चाल है क्यासा है बाई सब लोग मज़ा माच हो आनन्द हो रहा है शैलो हाई-ई आचाल है बोकर रहे हैं आज बहुत बहुत बहँत ब्रुच समय हरे हैं लेकिन उसके बादjin ब्रुकू समय होता है क्या उसका फैसाश नाम लिखना होता है तब तक अपन आगे की कोई भी चीज नहीं पढ़ सकते है ना योगी का नाम देकर आपको कोई चीज पढ़ ले आपको पूरी औरगनिक हैमिस्ट्री आती है लेकिन आपको किसी योगी का नाम नहीं आता तो आप कैसे उस योगिक को याद करेंगे कैसे उस योगिक की अभिक्रियाएं करेंगे कैसे उस योगिक में अमलियता शारियता उसकी परबलता कैसे चेक करेंगे तो सबसे पहले तो आपको ये पता होना चाहिए है कि जो योगिक अपने सामने है उसका नाम क्या है ठीकर तो यहां से इसे नाम की अगर अपन बात करें तो नाम लिखते टाइम अपने पास में बहुत सारी चीजे बार-बार में आएगी तो आपको मैं सबसे पहले आज सिखाऊंगा फ्रिवेलेंसी यानि मुक्त सही हो जगता इसको बोलते हैं मुक्त मुलक क्या से कहूंगा मुक्त मुलक ठीक है यानि फ्रिवेलेंसी फ्रिवेलेंसी क्या होता है इसको अपने हलका सा समझते हैं होता क्या है कि अपनी और्गेनिक केमेस्ट्री में यह आपके पास कार्बन है कार्बन की केमेस्ट्री है पूरी और यहाँ पर क्या जुड़े हुए तीन हाइट्रोजन और इसके सा बंद है, सहसा योजी बंद है, और सहसा योजी बंद जो होता है, वो दो जणों की बराबरी इलेक्टरोन की साजेदारी जो होती है, उससे बनता है, यनि दोनों का इक्वल तालमेल होता है, दोनों का बराबर तालमेल होता है, उससे क्या बनता है, अब इसमें जो सहसा योज रुपे लगा है दोनों के बराबर क्या है रुपे है तो इस कंडिशन में होता क्या है कि इस बंद को अगर आप तोड़ते हो इस बंद को जब तोड़ा जाता है तो इस बंद को आप अगर डेल्टा डेल्टा का मतलब क्या होगा और्गेनिक में उस्मा क्या दोगे आप अग उसमा दी जाती है तो वो बंद हमेसा बराबर दो भागों में तूटता है क्यों तूटता है बराबर दो भागों में क्योंकि उसमा जब देते हो तो ये नॉर्मल एनरजी होती है कोई बड़ी भारी उर्जा नहीं होती है और बराबर जो बंद तूटता है उसमें कम उर्जा क्या देरहो मतला कापको परकास है वह आप यह पर डाल रहे हूं है तो में रिगनी यह दाल रहे हो तो फो हां पर हमेसी और गोनी के में बंद बराबरा दो वागों में टूटे गा और यह बराबर दो दूब हो में टूटे गा तो एक इलेट्रुन किसका था कारबन का, एक इलेक्ट्रोन किसका था कारबन का, एक किसका था इस A का तो आपके पास में, जब यह बंद यहां से टूटेगा, बंद टूटेगा तो आपके पास में कंडिसने से बन जाएगी C, H H, H और यहाँ पर क्या लग जाएगा यह मुक्त मुलक यानि एक इलेक्ट्रोन इसके पास चला गया और एक इलेक्ट्रोन अपना ए ले गया अब यहाँ पर जो एक इलेक्ट्रोन पड़ा है इसको ही बोला जाता है मुक्त मुलक क्या बोला जाता है मुक्त मुलक या इसी को बोला जाता है मुक्त सही हो जगता क्या बोले जाती है मुक्त सही हो जगता आगे बास बहुत अब यह जो मुक्त सही हो जगता है इसी को अपन वो chemistry में बार-बार यूज़ करते हैं आर ये आर ये आर यही चीज है ये electron को इस dase से दरसाते हैं और ये होती है वो आपके मुक्त सही हो जगता अब इस आर को इसको पूरे को मैंने क्या मान लिया आर इस आर के साथ में मान लो देखो OH जुड़ गया तो ये alcohol बन जाता है मान लो इसके साथ में कार्बोक्सली कमल जुड़ गया मान लो इसके साथ में एनस्टू जुड़ गया तो ये अमीन बन जाता है तो ये आर जो है ये ही कह है मुक्त सही हो जाकता है अब ये आर जो है ये अलग-अलग नाम से कुकारी जाती है अब कहां पर इसका नाम क्या पड़ेगा ये आपको पैचानना है तो मैं जो बाते बता रहा हूँ ये ध्यान रखना आगे के सारे चप्टरों में काम में आएगी अभी से नोर्स में बिलकुल तरीके से आप इसको एड़ करो सबसे हलका मेरे पास क्या होता है मेथेन एक कारबन वाला इस मेथेन में से अगर आप एक हाइडरोजन हटा दोगे तो ये क्या बन जाएगा बेटा CS3 और इसकी एक सायोजकता क्या हो जाएगी फ्री हो जाएगी अब ये जो इसकी सायोजकता फ्री हो गई है ये जो इसकी सायोजकता मुक्त हो चुकी है इसको बोला जाता है दिखो यहां से एक सही हो जगता हट गई तो इसको बोला जाता है मैथिल इल परते लग जाता है क्या लग जाता है मैथिल इल परते इसमें से अगर मैं एक हाइड्रोजन और अटा दू यहां से मैंने एक hydrogen minus कर दिया यहां से मैं again एक hydrogen minus कर रहा हूँ अगर इसी condition आपके पास में है अगर इसी condition इसमें से एक hydrogen और बठा दिया तो अभी यह बन जाएगा CH2 क्या बन जाएगा CH2 CH2 होता है इसको बोला जाता है methylene, methylene क्या बोला जाता है methylene या methylene यह होता है methylene methylene क्या होता है methylene इसमें से अगर एक hydrogen और हटा दू तो यह बन जाएगा CH इसको बोला जाता है methylene methylene इसी का दूसरा नाम होता है methylene क्या होता है methylene और यह होता है methylene आगे क्या बास समझें ठीक है यह क्या है methyl CS3 को क्या बोलो गया methyl इसी के साथ मैं मैं ले रहा हूँ नेक्स इस और वो क्या है सुनना अगर मैं यहां पर लेता हूँ अगर अगर आपके पास में कभी भी ऐसी कंडिशन आ जाएं अगर आपको कभी भी ऐसी कंडिशन आ जाएं इसा सिश्टम अगर आपको दिख जाए इस कार्बन का संकरण देखो क्या है इस कार्बन का संकरण क्या है इस कार्बन का संकरण क्या है SP2 क्योंकि देखो एक सिग्मा एक पाई एक मुक्त सही होजगता पर कोई आके जुड़ेगा और एक इसके साथ में क्या हाइड्रोजन इसका संकरण क्या है SP2 अगर कभी भी जो आपकी मुक्त सही हो जकता है ये जो मुक्त सही हो जकता है ये अगर डाइरेक्ट SP2 कारबन से जुड़ी रहे डाइरेक्ट किसे जुड़ी रहे SP2 कारबन से तो बेटा इसको बोला जाता है विनाईल क्या बोला जाता है विनाईल क्या बोला जाता है विनाईल जैसे हम आपको एक्जामपल दे रहा हूँ जैसे मैंने ले लिया C, C, डेवलबॉंड, C और यहां पर जोड़ दिया मैंने कोई हेलोजन, अक्स अक्स का मतलब कोई फलोरीन, कलोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन तो इसका नाम क्या पढ़ जाएगा इसका नाम क्या पढ़ जाएगा विनाईल, विनाईल, कलोराइड, क्या पढ़ जाएगा विनाईल, कलोराइड अगर यहां कलोरीन है और अगर हेलोजन पूरे सारे हेलोजन है तो यह क्या हो जाएगा विनाईल हेलाइड क्या हो जाएगा विनाईल हेलाइड जैसे मैंने मालों यहां पर ले लिया कारबन डबल बॉंड कारबन और यहां जोड़ दिया मैंने ओँच क्या जोड़ दिया ओँच तो ये क्या हो जाएगा विनाईल एलकोहॉल क्या बन जाएगा विनाईल एलकोहॉल क्या बन जाएगा विनाईल एलकोहॉल क्या बन जाएगा विनाईल एलकोहॉल तो जब डाइरेट आइस पिस टूजे जुड़ जाए उसके बास सुनना अगर कभी भी एसी condition आ जाए carbon, double bond, carbon, single, carbon और यहाँ पर यह आपके पास में क्या है? मुक्त सही हो जगता यह क्या condition हो गए? माल लो यहाँ वाला जो carbon है वो तो क्या है? SP3 है कैसा है SP3 लेकिन आगे वाला carbon आपके पास में अगर SP2 हो जाए क्या हो जाए? SP2 तो इसको बोला जाता है ELIL क्या बोला जाता है? ELIL या ELIL क्या बोला जाता है? ELIL तो सुनना जैसे इसे आ गया C, double bond C C और यहाँ पर जोड़ दिया मैंने X यह क्या जोड़ दिया? X तो यह क्या हो जाएगा? ELIL, ELIL क्या हो जाएगा? ELIL हैलाइड क्या हो जाएगा? ELIL हैलाइड ELIL हैलाइड अगर यहाँ पर क्लोड़िन होता है ELIL क्लोराइड ऐसे आ जाता है C, double bond C C और यहाँ लगा दिया मैंने OH तो यह क्या बन जाएगा? यहाँ पर यह क्या नाम हो जाएगा? ELIL ELIL ELCOHOL ELIL ELCOHOL क्या हो जाएगा? ELIL ELCOHOL नेक्स्ट सुनना नोट्स बनाते चालना इस सीज़ोगा अगर कभी भी बेंजीन जो होता है बेंजीन से डाइरेक्ट यहाँ से एक हाइडरोजन अटा कर इस सही हो जगता को अगर मुक्त कर देते हो डाइरेक्ट बेंजीन से अगर मुक्त कर देते हो तो इसका नाम क्या हो जाता है? फिनाइल क्या हो जाता है? फिनाइल H5 क्या हो जाएगा C6 H5 इसी को बोला जाता है फाई क्या बोला जाता है फाई फाई से भी इसको रेप्रेजेंट करते है फैनिल C6 H5 या फाई आप सुनना जैसे यहाँ पर मैंने एक अक्स जोड़ दिया और इसी का नाम होता है Arial क्या होता है Arial क्या होता है इसका नाम Arial तो यह देखो इसका नाम क्या हो जाएगा Arial Halide क्या हो जाएगा Arial Halide यह चेप्टर आएगा अपने एलोजन derivative, alcohol, phenol, ether वहाँ पर यह सीज़े काम में आएगी Arial Halide क्या हो जाएगा Arial Halide सुनना नेक्स्ट अगर ऐसे हो जाए ये बेंजीन है ये बेंजीन है और इसके ओपर कार्बन है और इस कार्बन से एक कोई सही हो जगता कि F मुक्त है एक कार्बन फिर सही हो जगता मुक्त है तो इसको बोला जाता है बेंजाईल क्या बोलते है बेंजाईल वो क्या था फैनि फाई एरिल ये क्या है बेंजाइल बेंजाइल कब होगा जब बेंजीन के साथ में एक कारबन उसके बाद में मुक्त होगी सब्सक्ता जैसे मैंने इस वाली कंडिशन में क्या दे दिया आपको जैसे ये एक्जामपल है देखो ये और इसके ओपर CH2 और यहाँ पर क्या जुड़ा है कोई अक्स जुड़ा है तो इसका नाम क्या हो जाएगा बेंजाइलिक क्या हो जाएगा बेंजाइलिक हैलाइड क्या हो जाएगा बेंजाइलिक हैलाइड क्या हो जाएगा बेंजाइलिक हैलाइड अगर यहाँ पर इस अक्स की जगे जोड़ देता हमें OH तो क्या हो जाता बेंजाइलिक या बेंजाइल अलकॉल अलकॉहॉल आगे बाद समझोए यह क्या है अगर यहाँ पर जोड़ देता हमें पर बेंजिन के ऊपर डाइरेक्ट OH तो यह वा जाता है फिनोल लेकिन यह कयो जाता है बेंजाइल अलकॉहॉल क्या हो जाता है बेंजिल अलकॉहॉल तो यह चीजady देखो बिल्कुल बैसी करने हां इनको इस डाइक नोर्स भी बनाते जाथ साथ में तो यह चीजे आपके काम में आई यह चीजे काम में सुनना नेक्स्ट अपन बात करते हैं मालो आपके पास में यह तो सही होजगता है मैंने क्या कर दी मुक्त कर दी अब सुनना एक नामकरन आता है बार बार में वो आता है एन आईसो और नियो यह आईसी आर के लिए इंपोर्टेंट है एन आईसो नियो सुनना मैंने आपको एक चीज शिकाई थी लाइव क्लास में है डिग्री ओफ कारबन की डिग्री शिकाई थी जिसमें प्राथमिक कारबन था दितियक था तृतियक था और चतूर तक था यह चार आपने पास में कारबन था प्रतम दितियक तृतियक और चतूर तक अब सुनना जब भी एन आईसो नियों आप ये चेक करो तीनों तो आपको पास में सबसे पहले मुक्त जो सयोजकता लगी हुई है मुक्त सयोजकता यानि फ्री वेलेंसी जहां लगी हुई है वो मुक्त सयोजकता प्रात्मिक कारबन के पास होनी चाहिए किसके पास होगी प्रात्मिक यानि वन डिग्री होगी क्या होगी वन डिग्री जहां मुक्त सभी उजगता होगी वो कारबन वन डिग्री होगा रामबान तरीका है यह इसको पैचानने का सुनना जैसे आपके मारे एक जामपल यह है और यहां पर सही होजगता इसकी मुक्त है जैसे मैंने ले लिया CH3 CH2 CH2 और यह ले लिया CH2 और यहां पर यह इसकी सही होजगता एक यहां पर मैंने मुक्त कर दी यह वाली यह वाली मैंने मुक्त कर दी तो इस देखो यह क्या है चार कार्बन वाला क्या होता है wait me at Prophet beauty तो डेको यहां पर फिरी है यहां पर तो यह हो जाएगा andssäPE n existing क्या हो जाएगा and you tell me बिल्कुल सामानने कुछ भी नई है कि आई तो होगा आई शूंप पहिछाने का तरीका बताहु आज गलुचSON नीकालते हैं नहीं जो गाड़ियां यह शाइकल वागेरा yasukar अज पुरने कालते हैं तो फॉयाज रखता है इसे लेक Cub कैसे इसमें एक रोड़ तो एस होती है और एक रोड एस होती है एसे ठीक ऐसे यह अईसे उसको ऐसे पकड़ता है यह थीक है ऐसे पकड़ता और वह तशा裡 के अंदर् Grad यह आई सहे सी अंधर यह उसक ऐसी कंडिशन कई पर भी Europeans अर्ग गोल्गेना आई सो फंचरवाली के सी यह आई सो थीक है अब झुलना पंचरवाली आई सो क्या से तो मै एक क्या बोल रहों है पहले तो मुक्त सयोजग्ता कहां होगी मुक्त सयोजग्ता प्राथ्मिक होनी चाहिए अगर आपको दूसरे कारवण पे Second Carbon अत्वा अत्वा सेकिंड लास्ट कारबन पर सेकिंड लास्ट या तो दूसरे पर या लास्ट में दूसरा वाल जो कारबन है सेकिंड लास्ट कारबन पर पर एक CS3 समूह जुड़ा होगा CS3 समूह जुड़ा होगा जेसे एक्जाम्पल लेते हैं मैंने लिया कारबन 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 और यहां पर मैंने लगा दिया CS3 यह CH2 यह CH यह CH2 और यह CS2 और यहां पर यह सह जगता मैंने कर दी मुक्त अब इसमें देखो सेकेंफ लास्ट कारबन कुन सा यह यह यहेंद लास्ट कारबन कारबन और मैफिल यह जूड़ा हुआ है देखो यह सेकन्लास्ट पर अगर मैफिल सहमु आ जाए और देखो सही हो जगता है जिस कίαरबन से फ्री रेवह चार्बंकिपल इस कंडीीसन में आप क्या बोलते हो ISO, तो इसका नाम क्या हो जाएगा देगो, एक, दो, तीन, चार, पांच कारबन है, तो ये क्या हो जाएगा, ISO, और पांच कारबन के लिए क्या लग जाता है, PENTEN, क्या लग जाएगा, ISO, PENTEN, अब ISO में बाकी सब तो सही है, यहाँ पर दो अपवाद है, एक होता है, आईसो प्रोपेन, अपवाद कैसे है, सुनना, आईसो प्रोपेन होता है, CS3, CS3, और यह यहाँ पर C, और इसके साथ में, यह सही हो जगता, फिर यहाँ हाइडरोजन जोड़ावाद, अब यह होता है, तो बात सो सही है, लेकिन यहाँ देखो न, इस कारबन की डिगरी कित दो है, जिबकि आईसो में मैंने कंडिशन क्या बताई ही थी, यहाँ पर क्या होती है, मुक्त सही हो जगता, प्रात्मी कोनी चाहिए, यहाँ पर मुक्त सही हो जगता, क्या है, दिती है, लेकिन, लेकिन हुआ क्या, यह लगतो स्पंचर वाले जैसे ही रहा है न, और वास् की उत्पती ही यहां से हुई ती लेकिन लास्ट में जहां पर भी यह इसको इसको भी बोलेंगे तो यह क्या है आईसो प्रोपेन क्या है? आगे क्या बास समझो ऐसे ये इक होता है आईसो ओक्टेन क्या होता है? आईसो ओक्टेन देखो वह बताता हूँ मैं आपको आईसो ओक्टेन करी किसे और दो जोडे हुए यहां पर तो एक सी एस घ्यू जोड़े हुए यहां कितने 토 मिज़नी दों फर्स्ट पे एक लेकिनुआ क्या था इसको exceptionally स्विकार कर लिया कि इसको ही आप ISO-Octane बोलेंगे तो ये थोड़ा सा आपको रटना पड़ेगा एक example कि ISO-Octane ये है तो आपको ऐसा का ऐसा ध्यान रखना है जिसमें गलती मत कर देना अब सुनना तीसरी बात क्या है अपने पास में नियो तीसरा क्या है तीसरा क्या है आपके पास में नियो अब नियो कहां लगाना है सुनना नियो की क्या condition ISO में क्या था दूसरे या अंतिम दूसरे कारपन पर एक CS3 होना चाहिए नियो में पहली चीज मुक्त सयोजगता कैसी होनी चाहिए प्रात्मिक कैसी होनी चाहिए प्रात्मिक दूसरा सुनना दूसरे कारपन पर सेकिंड कारपन या सेकिंड लास्ट कारपन कारपन पर दो CS3 समू होंगे सुनना जैसे थे क्या कर दिया इसकी सयोजगता मुक्त कर दी दो हाइडरोजन यह 3 यह 3 यह के है? तो अब सुनना इसका यह सेकिंड कारपन हो गया इस सेकिंड कारपन पर इस सेकिंड कारपन पर देखो एक CS3 और दो CS3 जुड़े वे ठीक है? तो ये क्या हो जाएका आपके वंस कितने कार। बना है? 3,2,5 इसको बुला जाता बेटा नियोपेंटेन नियोपेंटेन ऐसे भी पूछा जाता था के नियोपेंटेन की Mountain 스ffee लिखो तो पहले IUP星 तो सिखा हूंगा मैं पर दिमाग मैं ये आकर्ती भी तो बननी चाहिए नियोपेंटेन तो मैं तो कहता हूँ नियोपेंटेन तो ऐसे किस दिना ऐसे यहां CS3 यहां CS3 यह C और यह CS2 और एक सही हो जगता मुक्त कर लेना यह क्या है नियोपेंटेन यहां hydrogen लगाते हैं क्या हो जाएगा यह नियोपेंटेन आगे बाद समझे यहां CS3 लगा दूँगा तो क्या बहुत हो कि नियोपेंटिल क्लोराइड आगे बाद समझे तो छुना ट्रिक क्या बताईए यह important है मुक्त सही हो जगता प्रात्मिक होने चाहिए केवल आईसो प्रोपेन को छोड़ कर मुक्त सही हो जगता जब भी आपको प्रात्मिक देखना है मतलब एन आईसो नियो देखनी है सबसे पहले देखो कि मुक्त सही हो जगता प्रात्मिक है या नहीं दिमाग में सवाल आएगा कि सर अगर मुक्त सहीं होगता परात्मिक नहीं है तो क्या करना है तो नाम क्या लग जाएगा? नॉर्मल नाम द्वितियक two degree को क्या बोलोगे? द्वितियक three degree को क्या बोलोगे? तुर्तियक रागे के पास में जैसे example ले लिए महलो आपने ये लिया ठीक है? और ये आपके मुक्त से हो जखता यां कर दी और यां पने जोड़ दिया और यह आपर मुक्त से ओजखता कर दी मैंने अब सुनना इस कारबन की पहले डिग्री चेक करो इस कारबन की डिग्री कितनी है? एक और एक दो मैंने क्या बोला एन आईसो नियो लगाने के लिए वन डिगरी होना से कार्बन, यह टू डिगरी है, तो इसको सामाने आप क्या बोल दोगे, एक, दो, तीन, चार, पाँस, तो क्या बोल दोगे, धितियक भाई 2 डिगरी है न, धितियक पेंटेन, भैस, यह, जितियक लगजाएगा, अब एन आइशो मेंदियोगे सीडिया ए staple टी gang 2 सोने पाल शक्रिए £02 मेने आपकोади कुमुट सयों जगता बनाने शिक्तर विनाइल क hackers ची तो मैंने आपको मेथिलीन चीखाया और मेठाईली झीक्रिण कर दोनानीचर है कि विनाइल यह आपको को एलाइल का क कि एक थे एक में एक हुण हिर्टा सच पि स्बाद में सिखेज्ञ है कि अपर मेंने आपको फिर짜 happened वेंजीन से डाइरेक्ट एक से हो जगता, मुक्त होगी, तो वो क्या हो जाएगा, फिनाइल, और जैसे आप योगी के लगाओगे, बैसा है नाम लगाया दिया, जैसे, मैंने बहुत दिया, बैंजाइल क्लोराइड, तो बैंजीन पे से दिमान, बैंजाइल, एक बैंजीन, पे CH2 और फिर OH मैं वो दू फिनोल बेंजिन पर डाइरेक्ट OH समख रहा है चलो जिवाई अब अपन चलते हैं नेक्स्ट पॉइंट पे और अब अपने स्टार्ट करते हैं अपने IUPAC इसी का नाम होता है जीनेवा नाम करन आयू PSC नाम करन और जीनेवा नाम करन आयू PSC इंटरनेशनल इंटरनेशनल यूनियन फोर प्योर एंड अप्लाइड चेमिस्ट्री अब देखो IUPAC बहुत बेसिक चीज है पर IUPAC को लोग रटते हैं रटना नहीं है कोई रूल नहीं है आयू PSC को कोई फिक्स रूल नहीं है जैसे से एक्जामपल आएंगे वैसे वैसे आपको रूल बताते जाओंगा लेकिन ध्यान क्या रखना है आयू PSC को सीखने के लिए बहुत ही इंपोर्टेंट चीजे होनी चाहिए कि एक तो डेडिकेशन होनी चाहिए आपको इंजो याना चाहिए दूसरा देखो आपको एक चीज बताओं मैं अभी रात के तीन बज़े के शीयालिस मिनट हो गए ठीक रात के तीन के शीयालिस मिनट होने वाली है रात को नो बज़े से रिकोर्डिंग चल रही है इन वीडियोस की तो हम आपके लिए इतना कर रहे हैं पूरी रात जाग रहे हैं तो आपका भी फड़ जाए कि आप थोड़ इंसिट्यूट के लिए डेडिकेट होके तैयारी करें पूरी रात से बंदना वह मैंनत कर रहा ह आपके लिए ही कर रहा है तो आप थोड़ा सा खुद भी डेडिकेट होके तैयारी करें सुनना आयूपीएससी देखो मैं अब खुद दिखा दू आपको कितना हो गया तीन से तालीस ठीक है अब सुनना अगर मैं बात करूँ आयूपीएससी इसी का दूसरा नाम है यह कोई मैंने मान लोग गाई बनाई ही चीक तो होगा क्या अपने इंदुस्तान वाले इसको क्या बोलेंगे गाई हमारी मात्ता मतलब गाई इसी चीज़ को अमेरिका वाले क्या बोलेंगे अमेरिका वाले क्या बोलेंगे काउ और इसी को अपन बाइलोजिकल लेम में क्या बोलेंगे बोस इंडिकस तो इसके नाम क्या होंगे अलग अलग होगे ठीक है गाई अमेरिका में बोलेंगे काउ ऐसा बोलेंगे इसको बोस इंडिकस अलग अलग नाम माल लो मैंने यहाँ पर four five देस के बंदे कड़े करी और किसी को योगिक दे दिया या माल लो किसी को मैंने को जान वड़ दिया सब आपस में लट रहे है वो बोल रहा कि ये तो ये है ये तो ये है ये ये नहीं ये ये है ऐसा दिमाज में अलग-अलग क्यारे अपने पास में ख्याल आ रहा है लेकिन इन सब की माताफोडी को खतम करने के लिए यह सारे लोग इकटे होटे I.U.P.S.C. के पास जाते हैं और बोलते हैं कि बहुत दुविदा में हैं कुछ करो तो I.U.P.S.C. क्या करती है इन सब को बोलती है कि हम आपको एक पुडिया देते हैं यह पुडिया लेके जाई है खोलेंगे नहीं इस पुडिया को यहाँ पे घर पे जाके इसको खोलना है और आपके पास में हर चीज का सोलिशन मिल जाएगा क्या मिल जाएगा हर चीज का सोलिशन सब अपने अपने घर गए और इस पुडिया को खोला तो इसके अंदर लिखा वाता रूल्स फोलो दे रूल्स नियमों को फोलो कीजिए सब का अंसर सेम आएगा तो इस लड़ाई को खतम करने के लिए I.U.P.S.C. ने योगी को का नाम करन करने के लिए बहुत सारे क्या दिये नियम दिये थे बेसिकली तीन नियम हैं लेकिन वो तीनों नियम क्या हो जाएंगे अलग अलग तरीके से परिवर्थित होते चलेंगे आपको किसी भी योगी का जब नाम लिखते हो आपके पास में जो फॉर्मेट बनता है वो फॉर्मेट कुछ इस परकार से बनता है सबसे पहले आपको एक मूल सब्द मिलेगा सबसे पहले आपके पास में क्या मिलेगा एक मूल सब्द मूल सब्द क्या होगा आप यह पन प्रात्मिक, इसके इस तरफ भी लिखोगे, प्रात्मिक, इसके बाद में लिखोगे, दित्यक, इसके इस तरफ भी लिखोगे, दित्यक, किसी भी सब्द के आगे लगने वाले क्या होते हैं उपसर्ग किसी सब्द के पीछे लगने वाले क्या होते हैं प्रते आई यूपीसी नाम लिखने के लिए आपको ये फोर्मेट ध्यान लगना है बीच में आपका मूल सब्द होगा उससे आगे आपके पास में दितियक उपसर्ग होगा फिर उसके बाद ये प्रात्मिक उपसर्ग ये मूल सब उसके बाद ये प्रात्मिक प्रते उसके बाद ये दितियक प्रते क्या होते हैं सुली मैं सारी चीज़े आपको सिखाऊंगा हिम्मत रखनी है बिल्कुल आसान है थोड़ा सा सीखने के बाद में यह आपके लिए बिल्कुल नॉर्मल चीज बन जाएगे प्रतिस्थापी के लिए किसके लिए लगता है प्रतिस्थापी के लिए किसके लिए लगता है प्रतिस्थापी के लिए प्रात्में प्रतिस्थापी के लिए लगता है जब कोई योगी का आपके पास में चक्री ये होता है किसके लिए लगेगा चक्री योगी के लिए तो आपको उस टाइम लगाना है साइकलो क्या नाम लगाना है साइकलो ये आपको उपसर्ग यूज़ करना है साइकलो चक्रिये के लिए मूल सब्द क्या होते हैं मूल सब्द मतलब आपकी कारबन में कितनी मतलब कारबन सरंकला में आपके साउ Jarad Göougi कैंशे में एक कारबन सरंकला है। उस कारबन सरंकला में कारबन की संक्या कितनी है यह मूल सब्द आएंगे कारबन संक्या। वो किसे आईगी मूलस से ? जय्से मूलस आपके पास में अगर एक कारबन है तो काया उज़ करो आप मेत ही यूज़ करोगे मेत एक नमबर पर गणीत दो कारबन अगर आपके पास में होंगे तो आप यूज़ करोगे एत तीन कारबन होंगे तो आप क्या यूज़ करोगे प्रोप चार कारबन होंगे तो क्या यूज़ करोगे पैंट अगर आपके बास में 6 कारबन होंगे तो क्या यूज़ करोगे हैक्स 7 कारबन होंगे तो हैप्ट 8 होंगे तो 8 9 होंगे तो 9 10 होंगे तो डेका 11 होंगे तो अन डेका 12 होंगे तो डोडेका ये आपके पास में क्या होंगे मूल सब्द उसके बाद में प्रात्मिक परते क्या होगा प्रात्मिक परते का मतलब आपको जैसे कहीं पर एलकेन के लिए आपको पता है न परते क्या होता है एलकेन के लिए परते क्या होता है एन इन आईन ये क्या होते हैं प्रात्मिक प्रते दितिक प्रते क्या होंगे कोई भी आपके पास में प्रैकारियात्मक समू होगा प्रैकारियात्मक समू क्या है प्रैकारियात्मक समू जो है प्रैकारियात्मक समू का जो नाम होगा वो क्या होगा आपके पास में रिटियक प्रति क्या होगा रिटियक प्रति क्या हो का होगा इफ द्ह्रब्र नौई प्रतित्यक प्रतिच सब दाया आपके पास में और ट्रतिस्तापी अ कि हैं और कि एक आया प्रकारियात्म ख समो मोझ truly क्या होता है और प्रकारियात्मक् समू क्या होता है इसले अपिसी करभण स्रंकला के साथ में जूड़ रॉसके रासाइनिक गुन का निठारण करता है माल लो आपके पास ये कोई कारवन स्रंकला है इसके अगार अगर मैं उमच लगा दू तो यह क्या बन जाएगा आपके पास में अलकोहल अगर मैं यहाँ पर OH ना लगा कर CWH लगा दूँ तो यह क्या बन जाएगा कारबॉक्स लिकम्ड अगर मैं यहाँ पर CHO लगा दूँ तो यह क्या बन जाएगा जूड़ते हैं ये भी किसके साथ है कारबन स्रंखला के साथ में लेकिन ये रासाइनिक गुणों का निर्धारन नहीं करते हैं ये किसका निर्धारन करते हैं बहुतिक गुणों में केवल परिवर्दन कर सकते हैं बाकि ये रासाइनिक गुणों का निर्धारन नहीं करते हैं हाला कि ये दोनों आपस में इंटरचेंज होते रहते हैं कैसे आपके पास में मालों ये कारबन सरंकला है यहाँ पर CWH जुड़ावाए और यहाँ पर जुड़ावाए ओँच अब यहाँ पर आपको दो परकारियात्मक सम्मु दूख रहे हैं CWH और ओँच अगर दो परकारियात्मक सम्मु आ जाए हैं तो सबसे जो परबल परकारियात्मक सम्मु होता है केवल वही परकारियात्मक सम्मु होता है बाकि दूसरा जो परकारियात्मक समू है वो क्या बन जाता है प्रतिस्थापी बन जाता है जिससे यहाँ पर परबल कोन है याद करो लाईव में बता है गलीका गुंडा गलीका गुंडा कौन कार्बोक्सली कमल सबसे परबल होता है तो यहां पर कारबोक्स लिक अमल तो क्या है प्रकारियात्मक समूँ और अब वच क्या बन गया है यहां पर प्रतिस्थापी क्या बन चुका है प्रतिस्थापी बन चुका है तब मुख्य प्रकारियात्मक समूँ अगर आ जाता है तो उसके बाद में जो प्रकारियात्मक सम सबसे पहले न होता है सबस्क्राइब कर बोक्स लिक Summit है को और उसके बाद में अपने पास होता है सलोनिक अलिक ऑलन कि इसके बाद में क्या होता है इन läuft और राइड़ उसके बाद में क्या होता है एस्टर क्या होता है एस्टर उसके बाद क्या होता है एसिड हेलाइड उसके बाद क्या होता है एमाइड उसके बाद में क्या होता है साइनाइड फिर क्या होता है आईसो साइनाइड उसके बाद में क्यों होंगे LD हाइड उसके बाद कौन होगा Ketone उसके बाद कौन होता है Ketone के बाद में क्यों होगा Alcohol इसके बाद में कौन होता है एमीन उसके बाद कौन होता है इथर आगे बास मुझे तो ये अपने पास में क्या होते हैं परकारिया आत्मक समुझ एक दो तीन चार पांच छह साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तेरा जो अपरवाला अगर आ जाए है तो नीचे वाले सारे परतिस्ता पी हो जाएंगे इनका पैसान होगे कैसे किसी के लास्ट में ये सी डेबलो एंच लग जाए तो गारबोसली कमल है आएस सो थ्री एंच लग जाए तो वो क्या है सलफोनी कमल है ओए के इन राइड ऐसे लग जाए सी डेबलो और ओओ ये होता है ये होता एस्टर था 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 क्या होगा और C double bond O O R इस ही अगर structure दिख जाए कि इधर carbon sun कला इधर carbon sun कला और बीच में यह structure दिख जाए तो यह ester है acidylide क्या होता है R C double bond O X M ID क्या होता है R C double bond O NH2 यह सुत्र आपको तो याद करने पड़ेंगे cyanide क्या होता है R C N isocyanide R N C aldehyde R के साथ में CHO ketone R C double bond O R alcohol R O H thio alcohol R SH amine R NH2 ether R O R यह क्या होता है आयू PSC से क्या होता है कि IUPAC सवाल जेट में नहीं आता है लेकिं IUPAC नहीं पड़ोगे तो योगी को के नाम नहीं होंगे योगी को के नाम नहीं होंगे तो आपके पास में organic chemistry के सवाल नहीं होंगे आगे बहुत समझें अब सुनना अगर में बात करके चलता हूं नेक्स्ट तो यह तो आपके पास में हो गया परकारियात में समझें अब आपको पैचानना है कि किस में कौन चा परकारियात में समझें और परतिस्ता पी कौन है तो मैंने लिए कारबन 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 यह कारबन यह कारबन यह कारबन यहां पर लगा दिया यह सी डबलो एच यहां लगावा है SO3H यहां लगा दिया मैंने OH यहां लगा दिया NH2 और यहां पर मैंने लगा दिया आपके सामने कुछ भी लगा दिया वापस OH लगा तो यहां पर देखना यह है कारबॉक्सलिक अमल, यह है सल्फोनिक अमल, यह है एल्कोहल, यह है अमीन, यह वापस क्या है यहां पर मुख्य परकारियात मकसा मुख्या है? तो यह वापकी सब क्या हो जाएंगे? यह परतिस्थापी, यह क्या हो जाएगा? परतिस्थापी, यह क्या हो जाएगा? परतिस्थापी, और यह भी क्या हो जाएगा? परतिस्थापी, आगे बाह समझें? तो आपको मुख्या परकारियात मकसा मुख्या और परतिस्थापी म मैंने अंतर बता दिया आजी बास समझें अब सुनना है agoda Osama को मूल सब्दपर ने देख लिया огś date कि प्रिंगल सब्दोंद होता तो क्या कंडिशन होती है है यह क्या घर कि यह क्या होती है एलकीन रेड़नों यह क्योंता है ए इल्क सब्द का मतलब क्या होता है देखो यहां पर आ रहा है इल्क प्लस एन इल्क प्लस एन इल्क प्लस आइन आ रहा है तो देखो इल्क का मतलब होता है कारबन की संक्या क्या होती है कारबन संक्या वही मेत एत प्रोप व्यूक्मूल सब्द अप इन भीस टेको एन उनी आइन सबसे पहले किसको प्राइटियिये देखो एकॉड के प्राइडिय। इसिए क्योंगी आइन। हैं अब सुनना आयूपिसे लिखने क्लिए आपके पास में रूल क्या enough सुने एक तीन रूल होते। सिर्फ पहला रूल सुनना सबसे पहले आपको कार्बन सरंकला का चैन करो उसके बाद में आपको क्या देखना होता है उसके आद में आपको नमबरिंग करनी होती है क्या करनी होती है, numbering, बहुत आसान है बेटा, IUP, आगे देखना भी, बहुत आसान, numbering, और तीसरा काम हो, उसका नाम करन करना, यानि उसका नाम लिखना, पहला कार्बन सरंकला का चैन, दूसरा आपको क्या करना है, numbering करनी होती है, और तीसरी आपको क्या करनी होती है, इतने बहुत ज्यादा अपने को परिशान करते हैं, लेकिन है विल्कुल आसान, लोजिकल चीजे हैं इसके अंदर, आज़े बास समझें, सुनना, अपन, हलके हलके बात करते हैं, पहला होता है कभी भी आपको कार्बन सरंकला का चयन करना है कभी भी क्या करना है कार्बन सरंकला का अगर चयन करना है या कभी भी आपको numbering करनी है कभी भी आपको क्या करनी है numbering करनी है तो इसके लिए एक order द्यान रखना आप एक क्रम द्यान रखना प्रायोरिटी हमेशा सबसे पहले आपको परकारियात्मक समू को देनी है हमेशा है परकारियात्मक समू मुखे पर कारियात्मक सम्मु को जहां मुखे पर कारियात्मक सम्मु होगा कारभocalyptic रंकला वह वाली ही क्या होगी चख्यन होगी उसके बाद में आपको हमेशा पाई बंद पाई बंद का मतलर double or triple bond वालों को प्राइरिटी देनी है और उसके बाद में आपको क्या लेणा है प्रतिस्थापी उसके बाद हमेशा क्या लेणा है प्रतिस्थापी लेणा है ये बात हमेशा आपको ध्यान रखनी है आगे बाद समझे जब भी आप चाहिए कारबंस रंकला का चाहिए न करो चाहे तो आप नम्बरिंग करो आपको सबसे पहले परकारियात्मक समू को देखना है मुख्य परकारियात्मक समू स्कारबन स्रंकला में होना चाहिए नम्बरीं करते हो तो सबसे पहले नम्बर आप मुख्य परकारियात्मक समू को दो बाकी अगर कुछ भी चूटे तो छोड़ दो अगर मुख्य परकारियात्मक्समू को लेने के चक्कर में बाकी कुछ भी छूटे तो छोड़ दो मुख्य परकारियात्मक्समू आना जरूरी मुख्य परियार का नहीं है तो फिर पाई बंद का आना जरूरी है पाई बंद नहीं तो पर तिस्ता पी का आना जरूरी है आग़ी क्या पास समझेब और इसी हिसाब से अपने पास में ये रूल दिरे दिरे क्या हो जाएंगे ये तिनो नियम और आयू पिस्जा कंप्लीट अगली वीडियो में अपन क्या करेंगे complete कर देंगे आज के लिए इतना ही जिंदारे तो फिर मिलेंगे तब तक के लिए जे हिन जे वारत पढ़ेंगे तीनों नियम और तीनों नियम पे अधारित बहुत सारे एक्जामपल बहुत सारे हजारों एक्जामपल कर लेंगे ठीक है थैंक यू Thank you so much.